साथियों, अपसे कुछ दुन पुर्व देश ने अपने किसानों को अनेक बंधनों से मुक्त किया है, अब देश का किसान कहीं पर भी किसी को भी अपनी उपज बेच सकता है, लेकिन आज जब केंद्र सरकार किसानों को उनके अधिकार दे रही है, तो भी ये लोग विरोध पर उतर आए हैं, ये लोग चाहते हैं कि देश का किसान खुले बाजार में अपनी उपज नहीं बेच पाएं, ये लोग चाहते हैं कि किसान की गाड़िया जब्त होती रहें, उनसे वसुली होती रहें, उनसे कम किमत पर अनाज खरीद कर बिचोलिय मुनाफा कमाते रहें, एक किसान की आजा करें जिन सामानों की उपकरण की गिसान पूजा करता है। उन्हें आग लगाकर ये लोग अब किसानों को अपमानित कर रहे था साथ क्यों बरसों तक ये लोग कहते रहें MSP लागू करेंगे MSP लागू करेंगे लेकिन किया नहीं MSP लागू करने का काम स्वामिनासन कमिशन की इच्छा के नुसार हमारी ही सरकार ने किया आज ये लोग MSP पर ही किसानों में भ्रह्म फ़ला रहे हैं देश में MSP भी रहेगी और किसानों को कही पर भी अपनी उपज बेचने की आजादी भी रहेगी लेकिन आजादी कुछ लोग बरदास्त नहीं कर पा रहे हैं इनकी काली कमाई का एक और जरिया समात्त हो गया है इसलिए इने परिशानी है साथियों करोना के इस कालखन में देश ने देखा है कि कैसे डिजिटल भारत अभियान ने जनदन बैंक खातों ने रुपे काण ने लोगों की कितनी मदद की है लेकिन आपको याद होगा जब यही काम हमारी सरकार ने सुरू किये थे तो यह लोग इनका कितना विरोध कर रहे थे इनकी नजरों में देश का गरीब देश के गाउं के लोग अनपड थे अज्यानी थे देश के गरीब का बैंक खाता खुल जाएं वो भी डिजिटल लेंदेन करें इसका इन लोगों ने हमेशा विरोध किया साथियों देश ने ये भी देखा है कि जब वन नेशन वन टेक्स की बात आई जीएश्ट्री की बात आई तो फिर यह लोग फिर विरोध करने लिए बातान में आगे जीएश्ट्री की वज़र से देश में घरेलू सामानों पर लगाने वाला टेक्स बहुत कम हो गया है जादा तर घरलू सामाने रसोई के लिए जरूरी चीजों पर टेक्स अब या तो नहीं है या फिर पांच प्रतिशत से भी कम है पहले इनी चीजों पर जादा टेक्स लगा करता था लोगों को अपनी जेब से जादा पैसे खर्च करने पड़ते थे लेकिन आप देखिए इन लोगों को जीएश्टी से भी परेशानी ये उसका मजाग उड़ाते हैं उसका विरोध करते हैं साथ को ये लोग न किसान के साथ है न नव जबान के साथ और नहीं देश के वीर जबान के साथ है आपको याद होगा जब हमारी सरकार वन रैंक वन पेंशन लाई उत्तरा खंड के हजारों पुरव सैनिकों को भी उनका इधिकार दिया ते लोग इसका भी विरोध कर रहे थे वन रैंक वन पेंशन लागू करने के बाद सरकार पुरव सैनिकों को लगभग ग्यारा हजार करोड रुपिये एरियर के तो दे चुकी है यहाँ उत्तरा खंड में भी एक लाग से जाना पुरव सैनिकों को इसका लाब मिला है लेकिन इन लोगों को वन रैंक वन पेंशन लागू किये जाने से हमेशा दिक्कत रही इन लोगों ने वन रैंक वन पेंशन का भी विरोध किया सात्यों बरसों तक इन लोगों ने देश की सेनाओं को देश की बायू सेना को ससक्त करने के लिए कुछ नहीं किया बायू सेना कहती रही कि हमें आधुनिक लड़ा को विमान चाहिए लेकिन ये लोग बायू सेना की बात कभी नहीं सुनी उसको नजर अंदाज करते रहे जब हमारी सरकार ने सीधे फ्रांस सरकार से रफाइल लड़ा को विमान का समझोता कर लिया तो इनको फिर दिक्कत होने लगी भारतिय वायू सेना के पास रफाइल विमान आए भारतिय वायू सेना की ताकत बड़े ये इसका भी विरोद करते रहे मुझे खुशी है आज रफाइल भारतिय वयुसेना की ताकत बढ़ा रहा है अंबाजलास से लेकर के लेह तक उसकी गर्जना भारतिय जाबाजों का हांसला बढ़ा रही है साथियों चार साल पहले का यही तो वो समय था जब देश के जाबाजों ने सर्जिकल स्ट्राइट करते हुए आतं के अड़ों को तवा कर दिया था लेकिन यह लोग अपने जाबाजों के साहस की प्रसंसा करने के बजाए उनसे ही सर्जिकल स्ट्राइट के सबूत मांग रहे थे सर्जिकल स्ट्राइक का भी विरोध करके ये लोग देश के सामने अपनी मन साब अपनी नियत साब कर चुके हैं देश के लिए हो जो भी काम हो रहे हो हर काम का विरोध करना इन लोगों की आदत हो गई है उनकी राजनीती का एक मात्र तरीका यह यह है बस विरोध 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 आप याद करिए बारत की पहल पर जब पूरी दुनिया आंतर राश्चिय योग दिवस मना रही थी पूरे विश्व में भारत गर्व कर सकता है योग पहुंच चुका है तो यह भारत में ही योग का विरोध कर रहे थे जब देश की सेंकड़ों रियासतों को जोड़ने का काम एक्तिहासिक काम करने वाले भारत की एक्ता को मजबूत करने का काम करने वाले सरदार वल्लब भाई प्रटेल की दुनिया की सबसे उची प्रतिमा का नावरण हो रहा था तब भी ये लोग इसका विरोध कर रहे थे आज तक इनका कोई बड़ा नेता स्टेज इविनिटी के दर्शन करने नहीं गया है क्यों क्योंकि उन्हें विरोध करना है साथ क्यों जब गरीबों को दस प्रतिशत आरक्षन का फैसला हुआ तब भी ये इसके विरोध में खड़े थे जब 26 नवेंबर को सम्विधान दिवस मनाने की बात आई तब भी ये इसका विरोध कर रहे थे डॉक्टर बाबा साब अम्बेड करका विरोध कर रहे थे साथ यो पिछले महने ही आयोध्या में भव्य राम मंदिर के निर्माण के लिए भूमी पुजन किया गया है यह लोग पहले सुप्रम कोट में राम मंदिर का विरोध कर रहे थे फिर भूमी पुजन का विरोध करने लग गए हर बदलती हुई तारीक के साथ विरोध के लिए विरोध करने वाली ये लोग देश के लिए समाज के लिए और प्रसांगिक होते जा रहे हैं इसकी छटपटा हाँच है बेचेनी है हताशा है नराशा है एक ऐसा दल जिसके एक परिवार की चार-चार पीडिया जिसने देश पर राज किया वो आज दूसरों के कंदों पर सवार होकर देश हिस से जुड़े हर काम का विरोध करवा कर अपने स्वार्थ को सिद्ध करना चाहता है साथियो हमारे देश में अनेकों ऐसे छोटे-छोटे दल है जिने कभी सब्ता में आने का मोका नहीं मिला अपना समय विपक्ष में ही बिताया है इतने वर्षों तक विपक्ष में बैटे के बावजूद कि उन्होंने कभी देश का मिरोध नहीं किया देश के खिलब काम नहीं किया लेकिन कुछ लोगों को विपक्ष में बैटे कुछ वर्षी हुए है उनका तौर तरीका क्या है उनका रवया क्या है वो आज देश भली भाती समझ रहा है देश उसको बहुत बारी किसे देख रहा है इनकी स्वार्थनीती के बीच आत्मनिर्भर भारत के लिए बड़े रिफार्म्स का ये सिलसिला देश के संसाधनों को बहतर बनाने का ये सिलसिला देश हित्मे है देश की गरीबी से मुक्ति के अभियान के लिए है देश को ताकतवर बनाने के लिए है और ये निरंतर जारी रहेगा